अब tile लेने के लिए हम जब शोरूम में जाते हैं तो tile का कलर देख लेते हैं, design पैटर्न देख लेते हैं, यहाँ तक कि हम इस चीज़ के बारे में भी जान लेते हैं कि हमें tile विट्रीफाइड लेनी चाहिए या फिर सिरेमिक लेनी चाहिए, और बाद में जो tile के रेट है उसे देख के हम tile को फाइनल कर लेते हैं। पर कभी-कभी आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस की होगी कि किसी सेम tile के जो रेट है वो दुकानदार आपको अलग-अलग बताते हैं, या फिर एक tile आप जिस शोरूम में देख लेते हो अगले शोरूम में जब आप जाते हो तो उसी tile के जो रेट है वो वहाँ पर कम बताए जाते हैं। ऐसे में आप खुद कंफ्यूज हो जाते हो कि पहले दुकानदार ने आपको ज़्यादा रेट क्यों बताए या फिर ये जो दुकानदार है ये कम रेट क्यों बता रहा है, क्योंकि tile का design भी सेम है, कलर भी सेम है, यहाँ तक कि tile की कंपनी भी सेम है, फिर tile के अलग-अलग रेट क्यों? तो दोस्तों इसके पीछे कारण होता है tile के क्वालिटी का। जितनी अच्छी क्वालिटी रहेगी उतना ज़्यादा रेट रहेगा और जितनी लोअर क्वालिटी रहेगी उतना ही उसका रेट कम रहेगा। अब ये लॉजिक तो आपको समझ में आ गया, पर ये चीज़ आपको कैसे पता चलेगी कि आप जो tile लेने वाले हो सबसे बेस्ट क्वालिटी की है या फिर सबसे खराब क्वालिटी की है? क्योंकि आमतौर पर सिर्फ लोग कीमत देखते हैं और कीमत के बेस पे ही tile को फाइनल कर लेते हैं, और कुछ दुकानदार जो है वो भी आपको जल्दी ये चीज़ें नहीं बताते हैं क्योंकि उन्हें अपना माल बेचना होता है। हालांकि कुछ ईमानदार दुकानदार आपको जरूर बताएंगे कि आप जो tile ले रहे हो उसका रेट क्यों कम हो रहा है या फिर क्यों ज्यादा आपको देना पड़ रहा है। अब सेम ही कंपनी की tile है, उसी कंपनी ने बनाई है, इसी वजह से आप जो है सस्ते में वो tile लेके आते हो, पर इसके कुछ नुकसान होते हैं क्योंकि जाहिर सी बात है कंपनी या फिर दुकानदार इतने बेवकूफ़ नहीं है कि वो आपको सस्ते में tile बेचे। जाहिर सी बात है ऐसी जो सस्ती वाली टाइल्स होती है उनमें कुछ डिफेक्ट्स होते हैं। जब आप ऐसी टाइल्स को लगवा लेते हो तो ऐसी tile ज़्यादा दिनों तक नहीं टिकती है या फिर ऐसी जो टाइल्स होती है वो जल्दी खराब हो जाती है। अब ऐसे में ये सवाल आ जाता है कि कैसे हमें पता चलेगा कि tile की जो क्वालिटी है वो अच्छी है या फिर खराब है। तो दोस्तों आज का ये जो वीडियो होने वाला है यहाँ पर हम यही चीज़ जानने वाले हैं कि किस तरह से आप पता कर सकते हो सिर्फ बॉक्स को देख के कि आपकी tile की क्वालिटी कैसी है, ये tile आपके लिए अच्छी रहेगी या नहीं, tile की जो ग्रेड्स होती है वो कौन-कौन सी होती है, यानी कि tile की जो कैटेगरी है, उन सभी चीज़ों के बारे में हम आज के वीडियो में देखेंगे, जिससे कि जब भी आप अपने घर के लिए tile लो तो अपने घर के लिए सबसे बेस्ट क्वालिटी की tile लेने में ये वीडियो आपकी ज़रूर मदद करेगा। तो अगर आप लोग इस चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि tile की ग्रेड कौन-कौन सी होती है। तो दोस्तों जब भी हम tile लेने के लिए जाते हैं तो सेम कंपनी में ही आपको तीन से लेकर चार प्रकार की ग्रेड मिलती है। ये ग्रेड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि ये जो ग्रेड होती है इसी के ऊपर tile का जो रेट और क्वालिटी है ये डिपेंड होती है। तो ये जो tile है इसमें आपको मेनली चार प्रकार की ग्रेड्स मिलती है। पहली जो कि होती है फर्स्ट ग्रेड, दूसरी जो कि सेकंड, और तीसरी थर्ड, और चौथी आ जाती है जो कि है रिजेक्ट। जैसे जैसे हम tile की अगली ग्रेड लेते हैं, यानी कि फर्स्ट क्वालिटी सबसे बेस्ट होती है, उसके बाद सेकंड, उसके बाद थर्ड। अब ये जो चीज़ें होती है ये डायरेक्टली बॉक्स पे लिखी हुई नहीं होती है, बॉक्स के ऊपर कुछ चीज़ें लिखी हुई होती है जिससे कि दुकानदार लोग जल्दी समझ जाते हैं कि tile की कैटेगरी कौन सी है, उसी हिसाब से रेट लगाए जाते हैं। अब ये चीजें आप भी बॉक्स के ऊपर देख के आराम के साथ पता कर सकते हो कि आपकी tile की क्वालिटी कौन सी है, यानी कि दुकानदार आपको कौन से क्वालिटी वाली tile दे रहा है। तो ये चीज आपको बॉक्स के साइड में जो स्टिकर लगा हुआ होता है वहां पर जल्दी पता चल जाती है। अब जैसा कि हमने देखा, जो फर्स्ट ग्रेड वाली tile होती है वो सबसे बेस्ट होती है, तो उसे हमेशा tile बॉक्स के ऊपर प्रीमियम ऐसे शब्दों में लिखा जाता है। हालांकि ये चीज़ बॉक्स के ऊपर भी लिखी हुई होती है, पर कुछ जगह पर जो स्टिकर होता है वहां पर भी प्रीमियम लिखा जाता है, या फिर उसका जो शॉर्ट फॉर्म होता है वो होता है पी आर ई। जैसा कि आप अगले वीडियो में देख सकते हो, यहाँ पर स्टिकर के ऊपर आपको क्लियरली लिखा हुआ दिखाई देगा पी आर ई। इसका मतलब है ये tile जो है ये प्रीमियम ग्रेड की tile है। अब ये जो प्रीमियम ग्रेड की tile होती है ये सर्वोत्तम मानी जाती है, बहुत ही बेस्ट क्वालिटी होती है। इसमें आपको best design, best colour option मिल जाते हैं, यानी कि यहाँ पर आपको क्वालिटी में भी कोई चेंजेस जल्दी दिखाई नहीं देते हैं। इसके अंदर डिफेक्ट आपको लगभग ना के बराबर मिलते हैं, यानी कि आपको बेस्ट क्वालिटी मिलती है। हालांकि इस tile के जो रेट है वो भी डेफिनेटली ज़्यादा होते हैं। तो अगर आप अपने घर के लिए tile लेना चाहते हो तो डेफिनेटली आपको प्रीमियम कैटेगरी वाली जो tile है उसके तरफ जाना चाहिए, क्योंकि आपको सालों साल तक कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना तो design में या फिर किसी भी चीज़ में आपको वेरिएशन नहीं मिलेगा। हालांकि ये जो स्टिकर होता है यहाँ पर आपको लॉट वगैरह ऐसी चीज़ें भी पता चल जाती है, साथ में मैन्युफैक्चरिंग डेट ऐसी चीज़ों के बारे में भी पता चल जाता है। tile लेते समय आपको इस चीज़ की कोशिश करनी है कि आपको सेम लॉट वाली ही tile लेनी है, क्योंकि सेम लॉट वाली जो tile होती है उसमें आपको कलर का वेरिएशन नहीं मिलेगा। पर जब आप अलग-अलग लॉट वाली tile लेते हो तो शेड में आपको हल्का सा डिफरेंस जो है वो मिलता है। और हाँ, ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखिए कि आप जो प्रीमियम कैटेगरी वाली tile लेने वाले हो उसमें किसी भी प्रकार के विजुअल डिफेक्ट नहीं होने चाहिए, शेड में वेरिएशन नहीं होने चाहिए, मिसप्रिंट जो है वो भी नहीं होनी चाहिए, या फिर साइज में जो वेरिएशन आते हैं tile के वो भी नहीं दिखाई देने चाहिए, या फिर सरफेस के ऊपर कुछ क्रैक होते हैं या फिर पिन होल होते हैं, ऐसी चीज़ें आपके प्रीमियम कैटेगरी वाली tile में दिखाई देनी नहीं चाहिए। तो इसलिए tile के बॉक्स के ऊपर जो स्टिकर है उसके ऊपर आपको प्रीमियम या फिर पीआरई जरूर चेक कर लेना है। उसके बाद अब बात करते हैं सेकंड कैटेगरी वाली tile की, जिसे कि स्टैंडर्ड ग्रेड वाली tile भी कहा जाता है। अब इसका जो स्टिकर होता है उसके ऊपर एसटीडी करके लिखा हुआ होता है, जैसा कि आप अगले वीडियो में देख सकते हो। इस तरह से जब आपको स्टिकर के ऊपर एसटीडी करके लिखा हुआ दिखाई देता है, इसका मतलब यह है कि ये जो tile है ये स्टैंडर्ड कैटेगरी की tile है, यानी कि सेकंड क्वालिटी की tile है। अब ये जो सेकंड क्वालिटी की टाइल्स होती है इनमें एकदम हल्का सा डिफेक्ट होता है जो कि आमतौर पर जल्दी दिखाई नहीं देता है, या फिर रेगुलर जो लोग होते हैं उन्हें इसके बारे में जल्दी पता नहीं होता है। पर जो लोग tile के बारे में जानते हैं या फिर जो कारीगर होते हैं या फिर इंजीनियर्स है या फिर tile के दुकानदार है, वो ऐसी tile को जल्दी पहचान सकते हैं। यानी कि जो स्टैंडर्ड क्वालिटी की tile होती है उसमें एकदम माइनर डिफेक्ट होते हैं। अब बात करते हैं थर्ड क्वालिटी के tile के बारे में, यानी कि तीसरी कैटेगरी की जो tile है उसे कमर्शियल tile कहा जाता है। यानी जैसा कि आप अगले वीडियो में देख सकते हो, स्टिकर के ऊपर आपको सी ओ एम या फिर सी ओ डबल एम ऐसा लिखा हुआ दिखाई देता है। तो इसका मतलब यह है कि ये जो tile है ये कमर्शियल tile है।
अब नाम से ही बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता चल जाता है। ये जो कमर्शियल कैटेगरी की tile है, खास करके कमर्शियल पर्पज के लिए इस्तेमाल की जाती है। अब ये जो कमर्शियल कैटेगरी की tile होती है, इसमें स्टैंडर्ड tile के तुलना में ज़्यादा डिफेक्ट होते हैं और ये जो डिफेक्ट होते हैं वो विजिबल भी होते हैं। जैसे कि आपको इसमें कलर का वेरिएशन दिखाई देता है, कलर की जो शेड है वो भी कम ज़्यादा होती है, design में भी आपको कुछ चेंजेस दिखाई देते हैं, पिन होल होना इसमें एक आम बात होती है और कुछ कुछ जगह पर जो कॉर्नर्स वगैरह होते हैं वो भी टूटे हुए होते हैं और इसमें आपको कुछ बेंड tile भी मिलती है, जिसकी वजह से tile का फिटिंग करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। और tile की जो साइज होती है उसमें भी आपको वेरिएशन मिलते हैं, इसी वजह से tile जॉइंट जो है उन्हें मैच कर पाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। अब ये जो कमर्शियल कैटेगरी की tile है, मैं आपको रेकमेंड नहीं करूंगा कि आप अपने घर के अंदर लगाओ। तो अब आप ये कहोगे कि आखिर ये tile कहाँ पर लगाई जाती है और इसका क्या फ़ायदा होता है। तो जैसे कि नाम से ही पता चलता है कि ये जो tile है ये कमर्शियल पर्पज़ के लिए इस्तेमाल की जाती है, जहां पर आपको कोई स्टोरेज वगैरह करना है या फिर आपकी tile ना के बराबर दिखाई देती है, ऐसी जगह पर यानी कि कोई गोडाउन या फिर स्टोरेज स्पेस है, वहां पर ऐसी tile का इस्तेमाल किया जाता है। और इस tile का सबसे मेन फायदा यह होता है कि इसका जो कॉस्ट है वो स्टैंडर्ड हो या फिर प्रीमियम tile हो, उनके कंपैरिजन में काफ़ी कम होता है। उसके बाद सबसे आखिर में आ जाता है जो कि है चौथी कैटेगरी, यानी कि रिजेक्टेड जो माल होता है, यानी कि जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है आर ई जे। तो ऐसा मटेरियल लेने का कोई भी फायदा नहीं होता है। तो दोस्तों अगर आप अपने घर के अंदर लगवाना चाहते हो तो डेफिनेटली आपको प्रीमियम कैटेगरी वाली जो tile है उसके तरफ जाना चाहिए, क्योंकि भले ही स्टैंडर्ड का रेट थोड़ा सा कम होता है पर उसमें नॉमिनल डिफेक्ट होते हैं। अब रेट की अगर हम बात करें तो जो प्रीमियम कैटेगरी वाली tile है और जो स्टैंडर्ड कैटेगरी की tile है, इन दोनों के बीच में कॉस्ट का भी इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। पर जब भी हम tile लगाते हैं और उसके ऊपर कोई भी हल्का सा डिफेक्ट होता है, खास करके जो व्हाइट वाली tile होती है, तो वो पूरे रूम का लुक जो है वो ख़राब कर देता है। इसी वजह से आपको अगर अच्छी क्वालिटी की tile चाहिए तो डेफिनेटली आपको प्रीमियम कैटेगरी वाली tile ही लेनी है। सिर्फ कीमत देख के आपको tile को फाइनल नहीं करना है, आपको डेफिनेटली दुकानदार से ये जान लेना है कि आपकी tile जो है वो कौन सी कैटेगरी की है। और वैसे तो स्टिकर पे भी लिखा जाता है और साथ में कुछ बॉक्स के ऊपर भी डायरेक्टली लिखा हुआ होता है, क्योंकि कंपनी खुद भी चाहती है कि लोग भी जाने कि वो जो पैसे दे रहे हैं वो प्रीमियम कैटेगरी की tile के लिए ही दे रहे हैं। तो दोस्तों आप अपने घर के लिए कौन सी टाइप की tile लगवाना पसंद करोगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अगर आपको बहुत ज़्यादा ही अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और ये जो तीनों वीडियो है इनमें से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।